प्रेरित आरएसएस नीति, भाजपा की विभिन्न सरकारें जो देश के अंदर कानून के शासन से ज्यादा बुलडोजर के राज को महत्व देती है। कानून का शासन सर्वोपरि है, ना कि आपके बुलडोजर का राज। ठेकाकरण की नीति को भारत की सेना की लड़ाकू इकाइयों के अंदर भी लागू कर देने की नीति है अग्निपथ योजना। बेशर्मी के साथ इसको जायज ठहराने की जो बात चल रही है, हमारा आज का ये धरना अत्यंत अनिवार्य है। भारत के अंदर विभिन्न सरकारों को, खासकर BJP की जो आरएसएस के द्वारा प्रेरित आरएसएस नीति, भाजपा की विभिन्न सरकारें जो देश के अंदर कानून के शासन से ज्यादा बुलडोजर के राज को महत्व देती है, हम उनको आज के धरने के द्वारा बता देना चाहते हैं कि भारत के अंदर कानून का शासन सर्वोपरि है, ना कि आपके बुलडोजर का राज। और आपके इस बुलडोजर के राज को चलाए जाने की, बुलडोजर के राज के द्वारा जो भारत में कानून का शासन है उसको बुलडोज कर देने की नीति का हम उल्लंघन, हम उसका खंडन करते हैं, हम उसकी निंदा करते हैं। और हम आपको बता देना चाहते हैं कि आज जो आप हिंदुत्व के नाम पर, और आपका हिंदुत्व जो दरअसल में उच्च जातीय पितृसत्तात्मक अहंकारवाद है, जो भारत के अंदर कॉरपोरेट की सेवा में इतनी अच्छी तरह नतमस्तक है कि आप एक तरफ भारत की जनता की जो साझी शहादत, साझी विरासत की परंपरा है, भारत की जनता की जो संघर्षकारी एकता है, जुल्म और दमन के खिलाफ, अन्याय के खिलाफ, कंपनी राज के शिकंजे के खिलाफ, आप उस एकता को तोड़कर भारत की जनता को जो धर्म के नाम पर उनकी संघर्ष की एकता को विभक्त करना चाहते हैं, भारत के नौजवान, भारत के मजदूर, भारत के किसान आपकी इन नीतियों को बिल्कुल भी मंजूर नहीं करते हैं और आपको शिकस्त देंगे। आपके बुलडोजर राज को हम शिकस्त देंगे। हमने उत्तर प्रदेश के अंदर देखा, हमने मध्य प्रदेश में भी देखा, हमने असम में भी देखा कि किस तरह से जब गरीब लोग, जब वो लोग जो आज भारत का संविधान, जो भारत की विविधता में एकता की भारत की विविधता की रक्षा करने की सुनिश्चितता करता है। और CAA के द्वारा, NRC के द्वारा जिस तरह से इस विविधता के ऊपर हमला किया गया था और दिल्ली के शाहीन बाग से शुरू होकर भारत के विभिन्न इलाकों के अंदर, भारत के विभिन्न राज्यों के अंदर अनेकों अनेक शाहीन बाग बने थे। और वो शाहीन बाग थे जब भारत की औरतें, विशेषकर भारत की मुसलमान औरतें, भारत के न्याय पसंद लोग, भारत के संविधान की मान्यताओं में विश्वास रखने वाले लोग इस बात के लिए निकले थे कि भारत एक ऐसा सुंदर बगीचा है जिसमें तरह तरह की खुशबुओं वाले फूल खिलते हैं और इन तरह तरह की खुशबुओं वाले फूलों को रौंदने की जो मुहिम ये हिंदुत्व की सरकार चलाना चाहती है, भारत की जनता को ये मंजूर नहीं है। और इसको नामंजूर करने के लिए ही वो अनेकों अनेकों दिन सड़कों पर निकल कर आए थे। मगर 10 जून के दिन, 10 जून को जिस तरह से इलाहाबाद के अंदर जो घटनाक्रम हुआ और उसके बाद शाम के समय ADG Allahabad ने जिस तरह का बयान दिया कि जो घटना हुई है 10 जून को, उसमें जिन भी इलाहाबाद के अंदर CAA विरोधी प्रदर्शनकारी थे, जिसमें उन्होंने उन तमाम लोगों का नाम लिया जो उस समय सक्रिय थे, और साथ में अखिल भारतीय किसान मजदूर संगठन AIKMS के अखिल भारतीय महासचिव कॉमरेड आशीष मित्तल को भी उन्होंने नामजद किया कि उनका रोल है आज की हिंसा में। वो भूल गए इस बात को कहना कि AIKMS ये वो संगठन है जो भारत के मजदूरों, किसानों, भारत के नौजवानों के बेहतर जीवन, चाहे वो किसी धर्म के हो, किसी जाति के हो, किसी भी समुदाय के हो, वो एक ऐसे भारत के निर्माण के लिए प्रयासरत है जिसमें मजदूरों को जो वो मेहनत से पैदा करेंगे उसके ऊपर उनका हक होगा, जिसमें किसानों को भूखे पेट नहीं सोना पड़ेगा, जिसमें नौजवानों को बिना काम के नहीं रहना पड़ेगा, बिना किसी धर्म और जाति के भेद के एक ऐसे सुंदर भारत के निर्माण में लगे हुए AIKMS और उसके महासचिव कॉमरेड आशीष मित्तल को इस तरह के फर्जी मुकदमे में योगी सरकार के द्वारा जो फंसाया गया, आज के धरने से हम उसकी कड़ी निंदा करते हैं और मांग करते हैं कि ये केस उनके ऊपर से अविलंब वापस होना चाहिए। साथ साथ हम ये भी मांग करते हैं कि अटाला घटना के लिए जो CAA प्रदर्शनकारियों को, उनको जो टारगेट किया जा रहा है, उनको जो झूठे केसों में फंसाया जा रहा है, उसकी भी हम निंदा करते हैं यहां से। साथ साथ एक बड़ा जोर है, बहुत भारत के तीनों सेनाओं के मुखियापति, तमाम सरकार निकल के आ गई है कि अग्निपथ योजना, ऐसा हो गया है कि अग्निपथ योजना जो है भारत के नौजवानों के लिए सबसे इससे बढ़िया रामबाण भारत के नौजवानों के रोजगार की समस्या का कोई है ही नहीं। जबकि सच ये है कि अग्निपथ योजना जो भारत के नौकरियों में जो ठेकेदारीकरण की प्रथा है, और ये 1990 से ही विशेषकर और तेज हुई थी जब नई आर्थिक नीतियां, जब एलपीजी की नीतियां, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन की नीतियां CONGRESS की सरकार ने तत्कालीन नरसिम्हा राव प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में और मनमोहन सिंह साहब जो है उस समय वित्त मंत्री थे, उनके नेतृत्व में जो ये एलपीजी की नीतियां चलाई गई और जिसका असर है कि भारत के अंदर श्रम के अवमूल्यन की परंपरा को और ठेका हर चीज के अंदर, आज हम राजधानी दिल्ली के अंदर है, हम राजधानी दिल्ली के अंदर देख रहे हैं कि तमाम सरकारी अस्पताल है, चाहे उसके अंदर डॉक्टर से लेके नर्सिंग स्टाफ से लेके हाउस कीपिंग सब कुछ ठेके पर है। दिल्ली सरकार के दफ्तरों के अंदर जितना स्टाफ है दफ्तर वो ठेके पर है। दिल्ली की अदालतों में जितने गार्ड्स हैं वो ठेके पर है। बहुत सारी अदालतों में हाउस कीपिंग स्टाफ भी ठेके पर है और उनको क्या तनख्वाह मिल रही है? मुश्किल से बहुत सारी जगहों पर 10,000 रुपए, 12,000 रुपए, 15,000 रुपए जो सरकार कहती है उसकी न्यूनतम वेतन होना चाहिए, वो भी नहीं मिल रहा है। और यही ठेकाकरण की नीति को भारत की सेना की लड़ाकू इकाइयों के अंदर भी लागू कर देने की नीति है अग्निपथ योजना। इस अग्निपथ योजना के लिए बहुत कहा जा रहा है कि भाई 4 साल के बाद तमाम कॉर्पोरेट हाउसेज उनको मौका देंगे, तमाम CISF में उनके लिए रिजर्व रखा जाएगा। अरे अगर वो इतनी अच्छी योजना है तो भारत की आर्मी और भारत के तमाम उसमें से जो है क्यों नहीं उनको उन्हीं को एब्जॉर्ब क्यों नहीं किया जा रहा है? तो साथियों, हम ये बात कहना चाहते हैं कि ये तमाम जो ठेकाकरण की नीति है और आज जो ये घृणा और बुलडोजर के राज के द्वारा कानून के शासन को ढहाए जाने की जो रिवाज चल रही है, ये कानून के शासन के ऊपर बुलडोजर राज को बुलडोज किया जाना ये दिल्ली के लोगों को मंजूर नहीं है। और इस तरह के धरनों के द्वारा हम इन नीतियों का लगातार विरोध करते रहेंगे और भारत के अंदर कानून के शासन के सर्वोपरि होने के लिए लगातार संघर्ष करेंगे। बहुत धन्यवाद साथियों।
कहा जा सकता है कि MODI सरकार का एक फार्मूला बना लिया है। MODI सरकार का फार्मूला है कि गरीबों पर, मजदूरों पर टैक्स लगाओ, अमीरों को और जो पैसे वाले उनको छूट दो, तरह तरह की छूट दी जा रही है उनको, और जनता को लेकिन आपस में लड़वाओ, कभी धर्म के नाम पे, कभी किसी जाति के नाम पे, कभी बुलडोजर की राजनीति के नाम पे, कभी किसी नाम पे।
कैसे चलेगा? ये लेके आंचलिक स्तर में भी ये MODI सरकार के इन बदतमीजी के खिलाफ आपको आवाज बुलंद करना होगा।
और इसी लड़ाई झगड़े में पूंजीपतियों की और पैसे वालों की हुकूमत कायम रखो, क्योंकि लोग लड़ते रहेंगे, झगड़ते रहेंगे, तो इसी बीच में पूंजीपतियों की हुकूमत कायम रहेगी, देश बेचा जाता रहेगा, देश की सरकारी कंपनी बेची जाएगी, पेट्रोल के डीजल के दाम बढ़ते रहेंगे।
और ऑल इंडिया स्तर में भी हमारे ये जो पहलकदमी ये चलते रहेगा। एक लंबा लड़ाई का बात है। अभी इसका एक चरण में आपने इतना प्रभावी प्रदर्शन अब दिल्ली में किया है। हम CITU का तरफ से आपको बधाई देते हैं, आपको जो संगठन है ये सबको बधाई देते हैं।
तो कुल मिला के इस सरकार का एजेंडा है ये फांसीवादी MODI सरकार का। और फांसीवादी MODI सरकार अपने नंगे रूप में जो जिस तरीके से कर रही है, इसका प्रतिरोध भी हो रहा है, लोग अलग अलग जगह कर रहे हैं।
लेकिन ये लड़ाई का ऊर्जा को जिंदा रखो भाई, एक गर्माहट को जिंदा रखो। का ये बदतमीजों को नहीं हटाते हुए इसको समाधान संभव नहीं है।
और ये बात भी है कि जब प्रतिरोध करते हैं और सड़कों पे निकलते हैं तो समझ लीजिए कि जब आज सरकार जिसको हम कहते हैं वाकई, हम कहते हैं कि देश को देश से प्रेम करने वाला, देश के लिए लड़ने वाला, वो ये जिसको सरकार आज देशद्रोही कहेगी, वो असल में वाकई लोगों के लिए लड़ने वाला है, क्योंकि सरकार उन्हीं लोगों को देशद्रोही उन लोगों को फंसा रही है अलग अलग मामलों में, जो लोगों के लिए खड़े होते हैं, लोगों के साथ खड़े होते हैं।
आज का जमाना हर स्तर में ये हमला चल रहा है। अभी जो दूसरा योजना के मजदूर है, कमरेड मधुमिता बोल के गया, दूसरा योजना के मजदूरों को ऊपर ये हमला आ रहा है, बोल रहा है आंगनबाड़ी को बोल रहा है मिशन मोड में ले जाए।
जैसे अभी पता चला से कि आशीष मित्तल है, उनको वहां उन पर कई फर्जी केस लगा दिए, उनको फंसाया जा रहा है।
अभी आशा कोरोना बाजार में जो किया है कोरोना का समय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उसका बढ़ाई मिला, लेकिन इसका अधिकार के लिए वो जब लड़ता है उसको ऊपर पुलिस लाठी बरसा रहा है, वो भी बंद करने का चक्कर में है।
उसके पीछे सीधे सीधे कि जो भी सड़कों पे खड़ा है, जो सरकार के खिलाफ खड़ा है, चाहे वो हिंदू है, मुस्लिम है, किसी भी धर्म का हो, लेकिन उसको फंसाया जाता है। मैं अपना एक छोटा सा अनुभव बताता हूँ। CNRC के धरने जब हम लोग प्रोटेस्ट चला रहे थे, मुझे 3 बार दिल्ली पुलिस ने बुलाया वहाँ क्राइम ब्रांच के ऑफिस में, लोधी रोड में।
तो ये बंदी का खिलाफ एक पॉजिटिव बात यह है जो सारा देश भर हर योजना में काम करने वाले हमारे जो मजदूरों ने अभी संगठित होना है।
और वहाँ पर जो उनकी पूरी बातचीत होती थी, उस बातचीत के अंदर वो एक पहले तो एक होता था कि यार तुम्हारा नाम योगेश है, तुम क्यों ये मुसलमान फंसेंगे, तुम्हें क्या दिक्कत हो रही है, तुम क्यों इन धरनों में शामिल होते हो, तुम क्यों जा रहे थे।
और ज्यादातर इसमें बधाई देने वाली बात है हमारे महिला मजदूर
फिर उनका होता है कि वो अलग अलग जो भी कुछ लोग हैं उनके नाम, उनके मुस्लिम लोग हैं, कुछ उनके बारे में कुछ जानकारी चाहते हैं, तो कई बार तोड़ना भी चाहते हैं कि देखो तुम्हारी जिंदगी खराब हो जाएगी, पूरी जिंदगी से जेल में सड़ जाओगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा।
बड़े बड़े संघर्ष कर रहा है। सामूहिक रूप में CITU का तरफ से ये प्रकल्प मजदूर जो है, योजना में काम करने वाले मजदूर है, एक बड़ा ताकत बन रहा है और आपका मुद्दा वो भी झेल रहा है, उजागर कर रहा है अपने अपने आंदोलन,
तो कुल मिला के वो डराने की, धमकाने की कोशिश करते हैं तरीके तरीके से, लेकिन इस हमें पूरा यकीन है कि जैसे हिटलर ने तो अपने देश के अंदर एक तबाही करी और मचाई थी, लेकिन जो हिटलर की नाजायज औलादें जो भारत के अंदर उत्पात मचा रही है, हमें भरोसा है कि भारत की जनता ये उत्पात नहीं मचने देगी।
अपने अपने आंदोलन में आपका जो प्रकल्प के जो मुद्दा वो लोग उजागर कर रहा है। सामूहिक रूप में ये लड़ाई हमको चलाना होगा। ये जो अच्छी प्रदर्शन किया हम बधाई देते हैं, लेकिन ये प्रदर्शन का गर्माहट अपने अपने राज्यों में भी वापस जाते हुए अपने जो वाहिनी है उसको साथ दूसरा जो ट्रेड यूनियन है CITU का दूसरा संगठन, उसको साथ तालमेल करते हुए राज्य स्तर में भी ये प्रदर्शन, ये गर्माहट बनाते रखी है।
भारत के मेहनत कश जनता, वो चाहे किसी भी धर्म की हो, जाति हो की, हम 70-80 करोड़ जो मेहनत करने वाले लोग हैं, जो सब कुछ बनाते हैं, सब कुछ पैदा करते हैं, वो इस देश को फांसीवादी तबाही का केंद्र नहीं बनने देंगे और उसके लिए हम लोग एकजुट रहेंगे। हम अपना प्रतिरोध कर रहे हैं अलग अलग जगह, जब जगह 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 मिलकर भी कर रहे हैं इसके लिए, चाहे वो बुलडोजर की राजनीति हो या फिर वो कोई अग्निपथ ये जैसी योजना जो एक तरह से नौजवानों के विरोधी, रोजगार खत्म करने के विरोधी एक जो योजना लेकर आई हो, तो इसके विरोध में जगह जगह लोग इकट्ठे हो रहे हैं।
आप समय समय पर योजना बना के ये सारे कोऑर्डिनेशन बना के ये प्रोग्राम को आपको चलाते रहिए। इसी प्रक्रिया में हम कुछ समाधान ढूंढने का कोशिश करेंगे इसका, और अपने सांसदों को देके अभी संसद का सत्र आने वाला है, ये बात को भी हम उजागर करने का कोशिश करेगा।
और हमें लगता है कि आज फांसीवादी सरकार का ये प्रतिरोध जारी रखा जाए। बस कुछ नारों के साथ मैं अपनी बात खत्म करूंगा। इंकलाब जिंदाबाद,
इतना बोलते हुए।
फांसीवादी MODI सरकार मुर्दाबाद।
पहले से संगठित करने का प्रक्रिया से सीआईटीयू पूरा पहल किया, आपका साथ दिया, आगे भी रहेगा।
आशीष मित्तल पे झूठे केस मत लगाओ, वापस लो। आशीष मित्तल पे झूठे केस वापस लो।
लड़ाई जारी रखो, ये बोलते हुए आपको समर्थन देते हुए मेरे बात खत्म करता हूँ।
इंकलाब जिंदाबाद, हमारी एकता जिंदाबाद।
इनकलाब जिंदाबाद।
मूल सवालों से कैसे भटका करके अंदर रखें, यह 8 साल से लगातार प्रयास कर रहा है MODI सरकार। और आज भी देखेंगे कि और किसी भी मुद्दे पर उसने कोई क्लियर स्टैंड नहीं ली और धीरे धीरे देखेंगे हर दिन मुद्दा बदलता चला गया और आज देश के जनता के सामने में एक नया मुद्दा पटक दिया, अग्निपथ अग्निवीर। ये क्या है भाई? ये देश क्या MODI का है? देश कोई एक नक्शा है कागज का? MODI बार बार कहता है ये देश के हित में हो रहा है, हम जो कर रहे हैं देश के हित में कर रहे हैं। तो क्या भाई देश क्या कागज के ऊपर एक नक्शा है, या देश एक जनता से, देश की जनता से देश है? अगर देश की जनता ही नहीं है तो नक्शा किस बात की? आज देखेंगे कि आज उस नक्शे की बात हो रही है, उस नक्शे के अंदर रहने वाले जनता के बारे में कोई बात नहीं हो रही है। जो देखेंगे कि किस तरह से अग्निपथ ला करके सभी चीज को तो एक एक करके उसने निजी हाथों में सौंपना शुरू किया। एक कम से कम सुरक्षित क्षेत्र था नौजवानों के लिए, उसको भी जो है वह ठेके पर ला करके खड़ा कर दिया और कहा जो देश की सुरक्षा रखने के हामी भरता था, जो राष्ट्रवाद की बात करता था कि हम देश की को रक्षा करेंगे, आज वही देश के को असुरक्षित लोगों के हाथों में सौंपने का प्रयास कर रहा है। इन सारे सवालों का जवाब हम इनसे आशा नहीं कर सकते हैं। या भारत के देश की जनता को सोचना होगा, या भारत के नौजवानों को सोचना होगा, या भारत के मजदूरों को सोचना होगा कि इसका जवाब क्या होगा। अगर हम लोग नहीं सोचेंगे तो यह होता ही चला जाएगा। अगर हम देखें इतिहास 1947 से लेके अभी तक का, तो हम लोगों ने देखा है कि 1947 से लेकर के देश आज यहां तक पहुंच गई है कि आज मिलिट्री को पैसा देने के लिए, तनख्वाह देने के लिए पैसा नहीं है, इसलिए 4 साल ठेके पर देने की बात आ रही है। कह रहा है कि देश में आर्थिक संकट आ गया है, लेकिन इन नेताओं के लिए आर्थिक संकट नहीं है। MODI जी को कपड़ा बदलने के लिए आर्थिक संकट नहीं है, इनके तमाम नेताओं के लिए कोई आर्थिक संकट नहीं है। ये लोग चार चार पार्लियामेंट के अंदर में, एमएलए के अंदर में 3-3 बार, 4-4 बार ये लोग पेंशन लेने के लिए हैं, लेकिन नौजवानों के लिए इनके लिए पास पैसा नहीं है। आज हालात यहाँ आया है। साथ ही लाजमी है कि आज हम यह भरोसा करके चलेंगे, बहुत सारे साथी, एक कानून कहाँ रह गया?
कहाँ है कानून, कहाँ है जनवाद? अगर यह कानून और जनवाद होता तो शायद आज उत्तर प्रदेश के अंदर में जो नंगा नाच हो रहा है या हमारे देश के अंदर में MODI जी जो कह दिए वही कानून बन गया, तो कहाँ है कानून, कहाँ है जनवाद? असल में साथी, आज जरूरत है भारत के नौजवानों को, भारत के मजदूरों को, भारत के किसानों के कंधे पर यह जिम्मेदारी है कि सही के अंदर में अगर भारत के अंदर में हम जनवाद लाना चाहते हैं, जनवाद को लाना चाहते हैं, तो हमें संगठित होकर के इनके खिलाफ मजबूत आवाज उठानी पड़ेगी। संगठित होकर के खिलाफ संघर्ष करने के रास्ते पर आगे आना पड़ेगा। अब यही एकमात्र रास्ता बचा है, दूसरा कोई रास्ता भारत के अंदर में नहीं है। और जब तक हम लोग इस रास्ते के ऊपर आगे नहीं बढ़ेंगे, इसका कोई जवाब नहीं होगा।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।